अखिल राजस्थान राज्य AYUSH NURSES महासंघ की मेहनत आखिरकार साकार साबित हुई। विगत सरकार के कार्यकाल के दौरान साल 2023 में AYUSH NURSES के 947 पदों पर जारी की गई भर्ती में पदों को लेकर इजाफा करते हुए पदों में बढ़ोतरी की गई। भजनलाल सरकार ने DPC के बाद रिक्त हुए 247 आयुर्वेद nurses के और 68 होम्योपैथिक nurses के कुल 315 नए पदों को जोड़ने की वित्त विभाग से स्वीकृति जारी कर प्रदेश को बेरोजगार nurses की एक शानदार तोहफा दिया। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष सैनी ने बताया कि महासंघ के अथक प्रयासों के बाद तत्कालीन सरकार द्वारा आयुर्वेद, होम्योपैथिक और यूनानी nurses के 947 पदों पर नई भर्ती की विज्ञप्ति जारी की गई थी। अगर कुछ समय बाद ही राज्य में चुनाव आचार संहिता लागू हो जाने की वजह से उक्त भर्ती में DPC से रिक्त हुए nurses के पदों को नहीं जोड़ा जा सका था। महासंघ के द्वारा लगातार मुख्यमंत्री bhajanlalsharma, Ayush मंत्री डॉक्टर premchandbairwa, प्रशासनिक विभाग से बराबर संपर्क कर उक्त DPC के पदों को 947 nurses भर्ती से जुड़वाने की कड़ी मेहनत की गई थी। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष सैनी ने 947 AYUSH NURSES भर्ती में 315 पदों को जुड़वाने पर मुख्यमंत्री bhajanlalsharma और आयुष मंत्री डॉक्टर premchandbairwa सहित विभागों के आला अधिकारियों का आभार जताया। आपको बता दें कि प्रदेश में भजनलाल सरकार लगातार बेरोजगारों को नौकरियों में पदों को बढ़ाकर तोहफा दे रही है। पीएम modi ने भी निर्देश दिए कि बेरोजगारों को योग्यता के आधार पर रोजगार प्रोवाइड करवाना सुनिश्चित करें। इसी को लेकर भजनलाल सरकार भी लगातार निर्देशों पर लगातार काम भी कर रही है। सुनिए CHITAR MAL SAINI ने क्या कुछ कहा।
वर्ष 2023 में AYUSH NURSES के 947 पदों पर निकाली गई भर्ती में वर्तमान भजनलाल सरकार द्वारा 315 पदों की बढ़ोतरी करने पर प्रदेश के बेरोजगार nurses में व महासंघ में बेहद खुशी की लहर छाई हुई है। मैं अखिल राजस्थान राज्य AYUSH NURSES महासंघ की ओर से माननीय मुख्यमंत्री bhajanlalsharma व हमारे डिप्टी cm व आयुष मंत्री डॉक्टर प्रेमचंद जी बैरवा साहब का मैं बहुत तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने बेरोजगारों की पीड़ा को समझते हुए उक्त भर्ती के अंदर 315 पदों को बढ़ाया तथा इस भर्ती को जल्द से जल्द करवाने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी दृढ़ संकल्पित हैं। मेरा मानना है कि आगामी 2 माहों में उक्त भर्ती को जल्द से जल्द पूरा कर लिया जाएगा।
मैं आपको ये याद दिलाना चाहूँगा कि अखिल राजस्थान राज्य AYUSH NURSES महासंघ द्वारा DPC से रिक्त हुए पदों को उक्त भर्ती में जुड़वाने के लिए बारंबार सरकार को ज्ञापन देकर वह दूरभाष के जरिए वह स्वयं मिलकर के हमने राज्य सरकार से बहुत कोशिश की। परिणाम स्वरूप भजनलाल सरकार द्वारा nurses को एक शानदार 315 पदों का तोहफा दिया। धन्यवाद।